हे गाइस, देखो लगभग आईसीआईसी के बारे में किसको नहीं पता है कि नहीं। ICICI mutual fund या बैंक वगैरह हो गए या आईसीआईसी लाइफ हो गया, मतलब बहुत ही मतलब अमेजिंग होते हैं। आईसीआईसी बहुत मुझे पसंद भी आईसीआईसी बैंक का शेयर हो या म्यूचुअल फंड में जो भी होता है अच्छा होता है, क्योंकि एचडीएफसी काफ़ी ज़्यादा हाई पे होता है और उससे जि-, जितने नीचे वाला बैंक आपको देखने को मिलता है वो कुछ खास नहीं, नॉर्मल टाइप में होते हैं। तो कभी भी मैं आपको बोलूँगा कि लगभग नॉर्मल वाले को चूज़ क्या करो, नॉर्मल वाले को। अब आईसीआईसी ने म्यूचुअल फंड जो है, आईसीआईसी जो, अ, प्रोडक्ट करके बताया जाता है वो, उसने जो है, अ, म्यूचुअल फंड में माल खरीदा है कंपनी में, और एक बार नहीं खरीदा है, ये दूसरी बार माल उठाई गई है। अब आईसीआईसी को लग रहा होगा कि भाई वो अच्छी कंपनी है इस वजह से खरीदा होगा। तो अगर आप म्यूचुअल फंड में इंटरेस्टेड हैं या फिर आप म्यूचुअल फंड में पैसा वैसा डालते हैं या फिर आईसीआईसी पर आपको भरोसा है या चाहे जो भी, तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। केवल स्टॉक का नाम आपको पता चलेगा कि आईसीआईसी ने कहाँ पर अपना एक्शन लिया है। तो ICICI प्रू म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर कल्पतरु पावर में लगभग चार सौ रुपये के आसपास से उन्होंने म्यूचुअल फंड में माल खरीदा है यहाँ पर। अब ये स्टॉक की अगर हम देख लेते हैं जन्म कुंडली, तो पिछले एक साल में इसने लगभग 38% का रिटर्न दिया है। म्यूचुअल फंड तो इतना आपको निकाल के देते ही है। पिछले पाँच साल में देखें 78% का रिटर्न है, लेकिन लंबे समय की बात करते हैं तो लंबे समय में काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया गया है म्यूचुअल फंड की तरफ से। ये स्टॉक लगभग म्यूचुअल फंड की तरफ से नहीं, मतलब ये कंपनी की तरफ से ये स्टॉक लगभग थ्री रुपये से चलना स्टार्ट किया था, केवल थ्री रुपये से। ये स्टॉक के पास ना एक अपना खुद का ट्रेंड है, ट्रेंड याद रखेगा कि एक नेचर होता है, जैसे कि नेचर अगर आप देखोगे तो विंटर आता है, समर आता है, ये आता रहता है कि नहीं है, राउंड राउंड ये साइकिल होता है, नेचर साइकिल होता है। उसी तरीके से ये स्टॉक, ये कंपनी के पास एक साइकिल होगा, जब भी ये ऊपर जाता है गिरना तो पक्का तय है, फिर ऊपर जाता है फिर गिरेगा, फिर ऊपर गिरेगा, फिर ऊपर गिरेगा, फिर ऊपर गिरेगा, फिर ऊपर हो सकता है कि गिरने को देखने को मिल रहा है। तो आईसीआईसीआई प्रू ने मुझे लगता है कि यहाँ पर मतलब माल इकट्ठा करना स्टार्ट कर दिया है। लंबे समय में तो लगभग बारह हज़ार सात सौ परसेंट का रिटर्न दिया है इस कंपनी में। बेसिक जानकारी ले लेते हैं, कुछ ज़्यादा एडवांस नहीं, लेकिन केवल बेसिक जानकारी ले लेते हैं कि ये कंपनी करती क्या है। ये कंपनी पावर ट्रांसमिशन के लिए काम करती है, ये पहले हम जान लेते हैं। उसके साथ साथ देखोगे oil, gas, pipeline, railway, biomass, ये सारी चीज़ों के लिए कंपनी जो है काम करती है। अब कितनी बड़ी कंपनी है तो लगभग 6200 करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिला, 6250 करोड़ का मार्केट कैप है यहाँ पर। क्या कंपनी डिविडेंड वगैरह देती है तो एक्स्ट्रा बेनिफिट देखने को मिलेगा। हाँ, कंपनी डिविडेंड वगैरह देती है, मतलब आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट भी देखने को मिल जाएगा, जो कि लगभग 2.38% के आसपास है, ढाई परसेंट के आसपास हम बोल सकते हैं। और कंपनी का return on capital employed and return on equity दोनों अगर आप देखोगे तो 18 से लेकर 19% तक है, जो कि मतलब काफ़ी अच्छा है। 20% के आसपास तो कंपलसरी है, रहना ही चाहिए, वही कंपनी अच्छा होती है। इसके कंपटीशन में देखोगे तो केईसी इंटरनेशनल है पहले नंबर पे। केईसी इंटरनेशनल को भी अच्छी खबर है इसी वजह से, क्योंकि यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा ऑर्डर देखने को मिल रहा है, ऑर्डर देखने को मिला है, जिसकी वजह से केईसी इंटरनेशनल भी आपको भागते हुए नजर आएगा। और कल्पतरु पावर में तो आपको पता ही है कि आईसीआईसीआई ने लगभग जो है माल खरीदा है, जिसके दम पर ये स्टॉक भागते हुए नजर आएगा। बाकी मैं आपको बोलूँगा कंपनी ने ईयर ऑन ईयर काफ़ी अच्छा प्रॉफिट किया। पहले 200-300 करोड़ करके प्रॉफिट होता था, आजकल के डेट में 600, 700, 800 करोड़ तक का प्रॉफिट कंपनी जो है करना स्टार्ट कर दिया। और बाकी अगर देखोगे प्रमोटर्स की हिस्सेदारी देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। प्रमोटर्स के पास देखोगे 54 परसेंट है, फॉरेन वालों के पास सेवन परसेंट है, डोमेस्टिक वालों के पास देखो ट्वेंटी एट परसेंट है, पब्लिक के पास केवल नाइन परसेंट है। तो मैं आपको बोलूँगा देखो म्यूचुअल फंड है और कंपनी आप स्टॉक मार्केट में चाहो तो आप डायरेक्ट भी खरीद सकते हो। तो मैं आपको बोलूँगा ठीक ठाक है, आपको कैसा लगता है आप कमेंट करके बताइए, क्योंकि म्यूचुअल फंड में मैंने आज तक कभी इन्वेस्ट नहीं किया और ना ही मतलब अभी करूँगा, क्योंकि उससे ज़्यादा उससे ज़्यादा डायरेक्ट मैं स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करता हूँ। ऐसा करके सबका अपना अपना स्ट्रेटेजी होता है, सही। तो आप देखो आपको दोनों में से कौन सा बेस्ट लगता है, म्यूचुअल फंड या यहाँ खरीदना स्टार्ट लग, लगता है, यहाँ पर खरीदना आपको ज़्यादा बेटर लगता है, और क्या ये कंपनी में आपको लग रहा है कि कुछ दम है? मैं इसको नॉर्मल वे में लूँगा, कुछ ज़्यादा खास नहीं और कुछ ज़्यादा मतलब खास नहीं लग रहा है मुझे, बस नॉर्मल है मेरे हिसाब से। बाकी मैं इवनिंग में फुल डिटेल में वीडियो बना दूंगा, क्योंकि आप देख रहे हो कि लगभग टाइम हो चुका है और मॉर्निंग में वीडियो बनाना है तो आपको देखना भी तो होगा ना, तभी तो पता चलेगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। जो चार्जेस वगैरह होते हैं यहाँ पर चार्जेस बहुत छोटे होते हैं। डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री है, डिलीवरी चार्जेस फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।